तो आज एक एजुकेटर जो आपको सजेस्ट कर रहा है उसका सिर्फ अनुभव को लीजिए, तरीका मत अपनाइए, ठीक है, क्योंकि हर किसी का तरीका अपना अपना होता है। उसका बस एक्सपीरियंस जो है, अनुभव को आप लीजिए और उस अनुभव का फ़ायदा उठाने की कोशिश करिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। बाकी तरीका, स्ट्रैटेजी आपको कैसे क्या करना है ये आपके अपना ही फॉलो करिए, दूसरों का स्ट्रैटेजी को आप फॉलो करके कभी सफल नहीं हो सकते। इसीलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि अपना एक अपना एक स्ट्रैटेजी बनाइए और उसी को फॉलो करिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है दोस्तों, इसमें आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये सोंध माटी जो कहानी संग्रह है, इसका जो नंबर टू यानी दूसरा जो कहानी है जिंदगी की डोआनी, ठीक है, यानी नंबर टू कहानी का जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होगा यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न इस टॉपिक के, इस कहानी के, हम उन्हीं पर चर्चा करेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों पर। तो बेसिकली इस कहानी का थोड़ा अर्थ को समझ लेते हैं दोस्तों। ज़िंदगी के डोआनी का मतलब है एक तरह से ज़िंदगी का संघर्ष, ठीक है, मतलब इस कहानी में आप में से हर कोई के साथ बीता होगा ऐसा कहानी, कुछ लोगों के साथ मिलता जुलता होगा, किंतु ज़िंदगी का डोआनी जो कहानी है दोस्तों, इसमें एक पढ़े लिखे युवा बेरोजगार की स्थिति के बारे में बयां किया गया है, ठीक है, यानी एक शिक्षित बेरोजगार की जो स्थिति है समाज में, घर में, उसी के बारे में ये कहानी है। तो ये कहानी सभी के लिए इंटरेस्टिंग है एक तरह से, जितने भी कैंडिडेट्स है जो एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, नौकरी के ढूंढ रहे हैं, ठीक है, उन सभी के लिए कहानी एक तरह से ज़रूर पढ़ना चाहिए। इस कहानी से बहुत कुछ सीख मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, इसका कहानी के साथ हम लोग इसके ऑब्जेक्टिव टाइप की जो प्रश्न है इस पर चर्चा करेंगे। और साथ ही सभी कैंडिडेट्स को कहना चाहूँगा कि ये वर्ष 2021 जो था दोस्तों, जो नियुक्ति वर्ष नहीं हो सका, लेकिन हम लोग उम्मीद करेंगे एक नए पॉजिटिव वे के साथ वर्ष 2022 में जो वैकेंसी आया हुआ है उसमें नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगा। और उम्मीद करेंगे आप सभी में से जितने भी लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, हार्डवर्क कर रहे हैं, उन सभी को अपने मेहनत का फल जरूर मिले। तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग शुरुआत करते हैं इस कहानी के साथ इसके ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों को। देखिए दोस्तों, ये जो है आपका सोंध माटी, ठीक है, सोंध माटी किताब है और इसका जो नंबर टू कहानी है जिंदगी के डोआनी, ठीक है, जिंदगी का डोआनी। और इसमें देख सकते हैं आप, इसमें जो विषय सूची है, इस विषय सूची में ये दिया हुआ है कि नंबर टू कहानी क्या है आपका, जिंदगी के डोआनी यानी जिंदगी के संघर्ष। लेखक कौन है? विनोद कुमार, ठीक है। और इसके ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों पर हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न दोस्तों आप लोगों के सामने स्क्रीन पर है कि जिंदगी के डोआनी मतलब जिंदगी का संघर्ष, ठीक है, जिंदगी के डोआनी।
कहनी कौन किताब कहनी लागे, ठीक है। तो अभी अभी हम इसका दिखाएं दिखाएं विषय सूची है, तो कौन किताब है कहनी लागे, इसमें दिया हुआ है आपका खोरठा निबंध, सोंध माटी, चाबी काटी और छाइहर, ठीक है। तो इसमें कौन किताब का है जिनगिक डोहानी, डोआनी किताब है कहानी, तो ये है आपका सोंध माटी का कहानी नंबर जो है आपका दो नंबर जो कहानी है दोस्तों वही है इसका ये, ठीक है। इसमें आप देख सकते हैं, देखिए ये विषय सूची दिया हुआ है सोंध माटी किताब का, और इसमें दस कहानी है जो पढ़ना है आपको, सिलेबस में मेंशन है। इसमें नंबर टू जो कहानी है वो है आपका जिंदगी के डोआनी, ठीक है। पृष्ठ संख्या अठारह पर होगा, देख लीजिएगा आप, ठीक है। तो ये है आपका। अब चलेंगे हम लोग नंबर दो प्रश्न पर दोस्तों। देखिए नंबर दूसरा प्रश्न जो है कि जिंदगी के डोआनी कहानी मुख्य पात्र, यानी इस कहानी में मुख्य पात्र कौन है जिंदगी के डोआनी में, ठीक है। तो इसमें नाम दिया हुआ है देखिए जंगली, बजरंगी, अशोक और विनोद कुमार, ठीक है। ये है मतलब किरदार एक तरह से। तो मुख्य पात्र जो है दोस्तों, ये कहानी आप देखेंगे तो जंगली की पूरी कहानी है, इसीलिए इस कहानी के मुख्य किरदार कौन है, जंगली। क्योंकि इस कहानी में देखेंगे तो जम, जंगली जो है, यानी जंगली और उसके जो परिवार है, यानी उसके मम्मी, माताजी, पिताजी और जो भाई और भौजाई है, इन्हीं के बारे में ये कहानी एक परिवार की कहानी है। जिस लेकिन जो कहानी एक तरह से पूरी तरह से समर्पित है वो जंगली के ऊपर है। जंगली का जो संघर्ष है, पढ़ लिख कर उनको नौकरी न मिलना, तो इन्हीं चीज़ों के बारे में इसीलिए याद रखिएगा जिंदगी के डोआनी जो कहानी है इसके जो मुख्य पात्र है वो है जंगली, ठीक है। अब नंबर थर्ड क्वेश्चन दोस्तों कि जंगली केते पढ़ल हल। देखिए अब पढ़ा लिखा हुआ बेरोजगार आदमी था, नौकरी नहीं मिला, बहुत सारा एग्जाम भी दिया कंपटीशंस, लेकिन क्वालिफाई नहीं कर पाए, ठीक है। जंगली तो ये कितना पढ़ल हल, यानी जंगली कितना पढ़ा हुआ था, केते पढ़ल हल khortha में कहते हैं, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन जो है आपका बीए पास यानी बैचलर ऑफ आर्ट्स, आईए है, फिर है मैट्रिक पास और पाँचवां पास। तो पढ़ा लिखा था कंपटीशन, तो ये देखिएगा दोस्तों जो जंगली था ये था आपका ए नंबर ऑप्शंस यानी बीए पास, ठीक है। तो याद रखिएगा जंगली कहते पढ़ा हल, बीए, बीए पास था, ठीक है। देखिए इसका जो विश्लेषण है, आंसर एक तरह से कहा जा सकता है कि जंगली रहे पढ़ल लिखल घर बैठ के एक गो बीए, ठीक है। आप देखिए यहाँ पर स्पष्ट रूप से दिया हुआ है कि अपने परिवार में, अपने घर में जंगली इकलौता ऐसा था जो बीए पास था, ठीक है। पेट काट के ओकर बाप पढ़ौलथिन, ठीक है। बहुत कष्ट मेहनत के साथ जंगली को पढ़ाया जाता है, लिखाया जाता है और पढ़ाई लिखाई भी करता है, पास भी करता है और फिर इसको बेरोजगार रह जाता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये हो गया जंगली कहते पढ़ल, तो जंगली आपका बीए पास था, ठीक है।
नंबर चौथा प्रश्न जो है कि जंगली निखाई मतलब जंगली लोग जो थे कई भाई हलथिन, यानी ये लोग कितने भाई थे जंगली लोग, ठीक है। इसमें ऑप्शन दिया हुआ है दो भाई, चार भाई, तीन भाई और पांच भाई, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? तीन भाई, यानी ऑप्शन सी आपका सही उत्तर होगा, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये देखिए कि जंगली पढ़ लिख के बेकार हो गेल है, पढ़ा लिखा बेरोजगार है, नौकरी के लिए प्रयास कर रहा है, ढूंढ रहा है, लेकिन इनको नौकरी अभी तक मिल नहीं पाया है। देखिए इसमें दिया हुआ है कि तीन, तीन भाई में सोबले हिन, मतलब बाकी जो दो लोग थे वो लोग सेटल थे एक तरह से, और जंगली जो था अभी भी दर बदर भटक रहा था, नौकरी के लिए एग्जाम दे रहा है कॉम्पिटिशन्स का, लेकिन नहीं हो पा रहा था किसी वजह से, ठीक है। तो ये हुआ जंगली लोग तीन भाई थे, याद रखिएगा, ठीक है। देखिए नंबर पांचवा प्रश्न कि जंगली कर बाप मतलब इनके पिताजी कखन सिराई गेलथिन। सिराई गेलथिन का मतलब समझे, सिराई गेलथिन का जो वो खोरठा वर्ड है और इसका मतलब होता है कि इनका कब इनके पिताजी का देहांत हो जाता, मृत्यु हो जाता है, ठीक है। कखन सिराई गेलथिन, तो इसका ऑप्शन दिया है कि जंगली आईए में हलथिन तखने, यानी जब वो इंटर में पढ़ाई कर रहा था जंगली, उस टाइप, उस समय इनके पिताजी का देहांत हो जाता, मृत्यु हो जाता है। ऑप्शन बी ये कह रहा है कि जंगली चेंगा हलथी तखने, चेंगा मतलब जब बच्चा जिसको कहते हैं, ठीक है, तो जंगली चेंगा हलथी तखने यानी जब वो बचपन में था उसी वक्त उनका पिताजी का देहांत हो जाता है। ऑप्शन सी ये कह रहा है कि जंगली बीए में हलथी तखने, यानी जब वो बीए में पढ़ाई कर रहा था उस वक्त इनके पिताजी का देहांत हो जाता है। और ऑप्शन डी कहता है कि जन्म से पहले, यानी उनका जन्म से पहले ही इनका पिताजी का देहांत हो जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? न जंगली जखन आईए में हलथिन तखने, ठीक है, ए होगा इसका सही आंसर, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण में आप देख सकते हैं कि जंगली, देखिए यहाँ पर आइए, जाइए एकदम आंसर में आते हैं हम लोग कि देखिए यहाँ पर ये देखिए आईए में जंगली हेलक तखने ओकर बाप सिराई गेल थी, ठीक है, यानी कब आईए में जब था तब, ठीक है, यानी राइट आंसर आपका क्या होगा? ए। देखिए दोस्तों आप सभी को एक बार फिर से कहूँगा कि जो एग्जाम में आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न बनेगा वो आपका इसी टाइप के प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। हालांकि पूरे सोंध माटी कहानी संग्रह से ऐसा नहीं है कि पूरे ढाई सौ तीन सौ प्रश्न पूछा जाएगा, लेकिन मैं हर टॉपिक का थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चंस कराने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको एग्जाम में इस टॉपिक से जो भी प्रश्न पूछा जाएगा वो आपका बाहर ना हो और आप आसानी से उसका आंसर को कर लें, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे अगला प्रश्न, यानी छठा प्रश्न कि जंगली बड़ भाई हल्थी, यानी जंगली के जो बड़ा भाई था वो क्या था? बड़ा भाई हल्थी, हल्थी मतलब क्या था एक तरह से, ठीक है। देखिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है कि कोलियरिक ऑफिस एक बड़ बाबू, ठीक है, मास्टर, डॉक्टर और पुलिस इंस्पेक्टर, ठीक है। तो क्या था इसका सही आंसर होगा बड़ बाबू, ए होगा, यानी कोलियरिक ऑफिस एक बड़ बाबू, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण भी देख लेते हैं। देखिए देखिए किताब का सोर्स को ही मैं यूज़ किया हूँ दोस्तों, आपको आंसर को ज़्यादा से ज़्यादा ऑथेंटिक्स लगे, विश्वास आप लोग सभी को हो, इसीलिए मैं किताब का ही चीज़ को दिखा रहा हूँ कि देखिए जंगलिक बड़का भाई कोलियरिक ऑफिस के बड़ बाबू रहत, क्लियर है। इसीलिए जो आपको प्रश्न इसी टाइप के ढूंढना पड़ेगा। अगर आप खुद किताब को पढ़ रहे हैं तो सबसे बढ़िया अगर टेक्स्ट बुक को आप पढ़ रहे हैं उसको पढ़ के आप अगर आंसर क्वेश्चंस क्रिएट कर पा रहे हैं खुद के मन में कि यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, यहाँ से इस प्रकार के प्रश्न बन सकता है, तो वही सबसे बेस्ट पढ़ाई का तरीका है दोस्तों। खुद के मतलब क्वेश्चन क्रिएट अगर हो रहा है यानी आप सही रास्ते में चल रहे हैं, ठीक है। तो ये है आपका आंसर राइट होगा ए ऑप्शन, ठीक है। यानी जंगली का जो बड़ा भाई था वो कोलियरिक ऑफिसर बड़ बाबू हलती, ठीक है। अब आते हैं हम लोग सातवां प्रश्न कि जंगलिक मंझला भाई हलथी, ठीक है। बड़ा भाई क्या था, तो बड़ा भाई था आपका कोलियर ऑफिसर बड़ा बाबू, और मंझला भाई क्या हलथी। देखिए इसमें ऑप्शन दिया हुआ है कि सवारी गाड़ी दलाल, ठीक है। लेकिन आज के टाइम अगर देखेंगे दोस्तों दलाल को दलाल बोलने से बहुत चिढ़ जाता है, गुस्सा आ जाता है, इसीलिए दलाल को दलाल मत बोलिएगा, एजेंट बोलने से उन लोगों को लगता है भद्र भाषा का यूज़ हुआ है, इसीलिए एजेंट बोलेंगे तो ज़्यादा उसको लगता है कि हाँ हम कुछ हैं। दलाल बोल देंगे तो उसको थोड़ा ईगो हर्ट हो जाता है, इसीलिए दलाल मत बोलिएगा। लेकिन किताब में जो भाषा दिया हुआ है हम उसी के बारे में बोल रहे हैं कि सवारी गाड़ी के दलाल, ठीक है। ऑप्शन बी दिया हुआ है डॉक्टर, और ऑप्शन सी बेगारी हल, बेगारी मतलब बेरोजगार जिसको कहते हैं, ठीक है। और ऑप्शन डी फौजी, ठीक है। वैसे फौजी जो है यानी आर्मी जो होता है उसी को फौजी कहा जाता है, चूँकि देहाती भाषा है खोरठा अपने आप में, तो कोर्स में इसीलिए फौजी भाषा का यूज़ किया गया है, ठीक है। तो जंगली मंझला भाई क्यों हलथिन, इसका राइट आंसर क्या होगा आपका ए, यानी सवारी गाड़ी दलाल एजेंट, ठीक है। देखिए इसका विश्लेषण, देखिए जंगली बड़का भाई हो गया कोलियर ऑफिसर बड़ बाबू हलत, पहला लाइन, और दूसरा लाइन देखिए मंझला भाई प्राइवेट सवारी गाड़ी दलाल, ठीक है। प्राइवेट गाड़ी क्या था, दलाल था, ठीक है। ये आपका आंसर क्या होगा ए, ठीक है। अब आते हैं हम लोग आठवां प्रश्न। देखिए आठवां प्रश्न जो है कि जंगली पढ़ावे खर्च के पूरा करल। अब देखिए जंगली जो था उसका जब आईए में था उसी वक्त इनके पिताजी का देहांत हो जाता है, मृत्यु हो जाता है। इसके बाद जो ये बीए करता है, यानी बीए यानी ग्रेजुएशन का डिग्री जो करता है, तो इसका पढ़ावे खर्च कौन पूरा करल, क्योंकि इनके आप जानते हैं कि इनके जो बड़ा भाई था वो कोलियर का ऑफिस के बड़ा बाबू था, और जो मंझला भाई था वो प्राइवेट गाड़ी के दलाल था एक तरह से। तो इनका पढ़ावे खर्च के पूरा करल, यही प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन दिया है कि जंगली बाप, तो ये आपका नहीं होगा क्योंकि इनके पिताजी उस वक्त इनके पिताजी का देहांत हो जाता है। जंगली के माई, ठीक है, जंगली के भाई और जंगली मंझला भाई, तो कौन करता है, जंगली के माई ही इसके पढ़ावे खर्च पूरा करता है। अपना गले का हार को बेच के ये इनका माताजी इनको पढ़ाई करवाता है। यानी राइट आंसर क्या होगा आपका बी। याद रखिएगा जंगली के पढ़ावे के खर्च पूरा करल जंगली के माई।
देखिए इसका सोर्स देखिए आंसर का, इसमें दोस्तों देखिए इसमें आप देख सकते हैं कि आये में जंग-, जंगली हलत तखने ओकर बाप सिराई गेल थी, माई पर पढ़ावे के बोझ, यानी इनके माताजी पर इनके पढ़ाने का बोझ आ गया था। बेचारी देखिए घेंचा के हंसुली, मतलब गले का जो हार होता है उसी को khortha में घेंचा के हंसुली कहा जाता है। बेची आर दू भर सोना सिकरी बांधिक धर जंगली पढ़ावे खर्च पूरा कर ला। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा आपका? बी, यानी जंगली के पढ़ावे के खर्च उनका माताजी करता है, उनका जो ये था घ-, घेंचा के हंसुली और दो भर सोना के सिकरी बांध धर जंगली के पढ़ावे खर्च पूरा करल। ठीक है, अब आते हैं नौवां नंबर प्रश्न। देखिए 9 नंबर जो प्रश्न है दोस्तों आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि जंगली कई बार कंपटीशन की परीक्षा दिल हलती। बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जंगली एक बेरोजगार युवा था और पढ़ा लिखा बेरोजगार था, और सब पढ़े लिखे बेरोजगार का अगर प्रमाण और सबूत अगर कुछ चाहिए होता है तो सबसे बड़ा सबूत और प्रमाण ये होता है कि अगर आप पढ़े लिखे हैं तो कितने कॉम्पिटिशन फेस किए हैं, यानी आप नौकरी के लिए कितने प्रयासरत हैं। ठीक है, वैसे झारखंड में अगर देखा जाए तो बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, लगातार एग्जाम दे रहे हैं, कॉम्पिटिशन्स, कुछ लोगों का रिजल्ट नहीं आ पा रहा है। ठीक है, यहाँ पर सरकारी कामकाज का तरीका ही कुछ ऐसा है जिस वजह से डिले हो रहा है। तो यह प्रश्न है दोस्तों कि जंगली कई बार कंपटीशन के परीक्षा दिल थी। ठीक है, ऑप्शन है एक दो बेर, दो तीन बेर, चार पाँच बेर और एको बार नहीं, यानी एक बार भी परीक्षा नहीं दिया था। तो इसका सही आंसर क्या होगा देख लीजिए इसमें कि बेचारा कहों नाव दिलक दरखास्त, मतलब कहाँ वो नौकरी के लिए दरखास्त मतलब एप्लीकेशंस, यानी कहाँ एप्लीकेशंस वो नहीं दिया है नौकरी के लिए, नौकरी खातिर। ठीक है, अब देखिए मुद्दा छेदामो से देखिए यहाँ पर है कि जिंदगी बन जेते बेचारा कहाँ नाव दिलक दरखास्त नौकरी। ठीक है, दो तीन बार है, देखिए कंपटीशन बैसल दो तीन बेर। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा? B, B is right answer, यानी जो कंपटीशन में बैठा था जंगली वो दो तीन बार बैठा था। ठीक है, तो राइट आंसर ये हो गया। अब आते हैं हम लोग दसवां नंबर प्रश्न। दसवां नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों कि जंगली कौन कंपटीशन पास करल हलथी, यानी कौन सा कंपटीशन जंगली दिया था जिसमें पास किया था। ठीक है, ऑप्शन है दारोगा के, फौजी के, रेलवे के और इंजीनियर के। ठीक है, तो राइट आंसर क्या होगा इसमें, इसमें आप देख सकते हैं कि दरोगा के कंपटीशन, एक बेर तो दरोगा के कंपटीशन पास हो गए रहे। ठीक है, तो क्या हुआ इसका राइट आंसर ए, यानी दरोगा के कंपटीशन में एक बार वो पास किया था। ठीक है, लेकिन उसमें देखिए मुद्दा चांदी के जूता का नजीक सोब खखरी पट पर मैं तो पॉकेट्स। ठीक है, लेकिन नहीं हो पाया था वो कंपटीशन में। ठीक है, कंप्लीट नहीं हो पाया था। ठीक है, अब आते हैं ग्यारहवां नंबर प्रश्न। देखिए माफ कीजिएगा बारहवां नंबर प्रश्न, बेरोजगार जंगली केकर नजरे दूध के माछी हो गेल। ठीक है, केकर नजरे दूध के माछी, दूध का मा-, माछी मतलब होता है कि आप देखे होंगे दूध में अगर मक्खी गिर जाता है तो हम लोग किस तरह से हीन मोना ऐसे निकाल के फेंक देते हैं, तो वही बात है इसमें कहा गया है कि बेरोजगार जंगली केकर नजरे दूध के माछी हो गेल।
ऑप्शन है बड़ भाई यानी उनके जो बड़े भाई था, मंझला भाई, भाई भोजाओ दोनों के लिए, या फिर जंगली माई। ठीक है, तो किसके लिए हो गया था? देखिए इसका विश्लेषण। बेरोजगार जंगली भाइयों भोजाओ, देखिए भाइयों भोजाओ के नजरे दूध के माछी हो गेल, यानी राइट आंसर क्या होगा? सी। ठीक है, भाइयों भोजाओ के नजरे दूध के माछी हो गया था जंगली। ठीक है, अब आते हैं हम लोग तेरहवां नंबर प्रश्न कि जंगली के बुढ़वा दद्दा, ठीक है, जंगली के बुढ़वा दद्दा कही के हको हलथिन, मतलब एक तरह से जंगली जो था उसको बुढ़वा दद्दा कह के कौन लोग बुलाता था, ठीक है, हको हलथिन। ठीक है, उसमें ऑप्शंस दिया है गाँव के लोग यानी गांव के आदमी, चंगवाइन बच्चा जो लोग थे, जंगली कर दोस्त यानी जंगली के जितने फ्रेंड थे वो लोग उसको बुलवाता था बुढ़वा दद्दा, या फिर जंगली कर भाई, कौन बुलाता था बताइए। तो इसका जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों वो होगा आपका आंसर बी, यानी चेंगवाइन, बच्चा लोग इसको बुढ़वा दद्दा कह के बुलाता था, पुकारता था, क्योंकि बेरोजगार था, नौकरी के लिए दर बदर भटक रहा था, शादी ब्याह नहीं किया था और उम्र इनका लगभग तीस के आसपास हो गया था, जिस वजह से जो बच्चे थे वो लोग बुढ़वा दद्दा कह के इनको पुकारता था। ठीक है, देखिए इसका विश्लेषण भी देख लेते हैं। जखन जंगली घर से बाहर निकलतक चेंगवाइन तनी चौले कहत बुढ़वा दद्दा देखा रे बुढ़वा दद्दा जा लागल है। ठीक है, तो कौन कहता था? चेंगवाइन लोग, बच्चे। ठीक है, तखनी जंगली मुरई जाहे मुंडे केस टमड़े लागे हैं, मने मन कहे है हारे चेंगवाइन तीस बरस के बूढ़ा ही, यानी उनका उम्र जो है दोस्तों वो तीस बरस हो जा रहा है और ये इनको थोड़ा ख़राब लगता है, फील होता है, होता है हर किसी के साथ होगा। अगर बेरोजगार हैं तो समाज में ताना बाना बुना जाता है और वैसे स्थिति में शादी ब्याह ना होना, बेरोजगार होना, बहुत सारे बातें होती हैं। एक बेरोजगार युवा जो नौकरी के लिए दर बदर भटक रहे हैं वही इस फील को समझ सकता है। ठीक है, अब चलिए हम लोग देखते हैं चौदहवां नंबर प्रश्न कि जंगली केकर बिहा में गेल हल। ठीक है, यानी किसके बिहा मतलब होता है शादी। ठीक है, बिहा इसको कहा जाता है khortha में। तो केकर बिहा में गेल मतलब किसके बिहा में शादी में गया हुआ था। ठीक है, ऑप्शन है अशोक, मोहन, महेश बाबू और डॉक्टर विनय। तो किसके गया था ना Ashok. Right answer is A. ठीक है, देखिए इसका विश्लेषण देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है संगे साथी ले रहल, देखिए अशोक के बिहा घरी गेल रही, ये देखिए ये वाला अशोक के बिहा, यानी राइट आंसर क्या होगा ए आपका। ठीक है, अब आते हैं हम लोग पंद्रहवां नंबर प्रश्न कि जंगली करेजा, ठीक है, में केकर बात लागलक, यानी कोई होता है दिल पर, करेजा यहाँ पे दिल जिसको कहते हैं, कि कौन सा बात किसी ने कुछ कह दिया हो जो इनको दिल पे लग गया है, तो वैसे स्थिति के लिए बताया गया है। ठीक है, तो इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है देख सकते हैं कि अशोक के बड़ भाई के बाद, भोजाओ के बाद, बड़ भाई के बाद, मंझला भाई के बात, ठीक है। तो जंगली के करेजा में केकर बात लग गलक, मतलब किसी ने कुछ ऐसा कह दिया हो जो उनको दिल पे लग गया था, ठीक है। देखिए इसका आंसर जो होगा अशोक के बड़का, ठीक है, यानी जो दोस्त था अशोक, बड़का नौकरी वाला आदमी, ठीक है, और उसी का अशोक के शादी में गया था और उनका बड़ा भाई नौकरी करता था, ठीक है, है और हमें है छुआ, ठीक है, और हमें छुआ सह पांच के हमारा सुना ओकर बड़ भाई कही दिल थी कि जंगली एकदम जंगली है। उनका बड़ा भाई उनको ये कह दिया कि जंगली एकदम जंगली है, कटसी नहीं जानता। कटसी मतलब कुछो नहीं जानता, ठीक है, कुछ नहीं जानता। ई बात हमर करेजा में लागलक, यानी किसका बात लग गया? अशोक के बड़ भाई का बात। उन्होंने ऐसा कह दिया था कि जंगली एकदम जंगली है, कटसी नहीं जानता, मतलब कुछ जानते नहीं हो तुम। तो बहुत बुरा लगता है एक पढ़ा लिखा युवा को अगर कुछ भी बोल देंगे इस टाइप के बात तो उनको दिल पे लगता है, ठीक है। अब आता है सोलहवां नंबर प्रश्न, ठीक है। देखिए जंगली माई माने उनके माताजी मोरेक पहले, ठीक है, मतलब मोरेक पहले मतलब समझे, उनके मृत्यु से पहले मोरेक पहले जंगली के केते रुपया देल हलिक, माने मरने से पहले जंगली के माताजी जो थे उनको कितना रुपया दिया था। क्योंकि उनके माताजी को बहुत चिंता था जंगली का कि बेटा का कहीं नौकरी में हो जाता, कुछ सेटल हो जाता तो हम शांति से मर जाते, मतलब एक तरह से बिना टेंशन का, ठीक है। तो उनके माताजी को टेंशन था और उस वक्त क्या था, उन्होंने कुछ रुपया इसको ये इसलिए वजह से दिया था कि इस रुपया से कुछ अपना बिजनेस करेगा, जो होगा छोटा मोटा ही बिजनेस, तो कर दे रहा, ठीक है। ऑप्शन है आपका देखिए यहाँ पे सौ रुपया, तीन सौ रुपया, दो सौ रुपया और छः सौ रुपया। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? ए, यानी सौ रुपया दिया था, ठीक है। देखिए तोय बेस से रहबे आर सुन तो तनी भीरे आइके हमर हरेक हरके सौ गो रुपया है, तोय पान गुमटी लगाए के बिजनेस न धोइयो गाँवे देती तोर बिजनेस बढ़ाए देबू कही के माय टटके सिराई गेलक। यानी मरने से पहले उनको ये कहता है कि तोय पान गुमटी लगाए के बिजनेस शुरू करो, सौ रुपया में शुरू हो जाएगा बिजनेस। और यही बात कह के इनके माताजी का मृत्यु हो जाता है, ठीक है। तो ये हुआ आपका सोलहवां नंबर प्रश्न। अब हम लोग आएंगे सत्रहवां और इस टॉपिक का एक तरह से अंतिम प्रश्न है दोस्तों, सत्रहवां नंबर क्वेश्चन कि आदमी के केकर से सीखे पढ़े, ठीक है, आदमी के केकर से सीखे पढ़े के मौका मिलते रहे, यानी आदमी को किससे सीखने और पढ़ने का मौका मिलते रहे, ठीक है। ऑप्शन है प्रकृति से, ठीक है, घर से मतलब घर से, स्कूल से और सबे से। तो इस देखिए ये जो ये जो प्रश्न है दोस्तों, ये अपने आप में अगर देखें तो इसका राइट आंसर डी होगा, सभी से, यानी सब चीज़ से इंसान को सीखने को मिलता है। घर से भी बहुत कुछ सीखता है, स्कूल से भी सीखता है और जो प्रकृति है इससे भी सीखता है, ठीक है। लेकिन इस कहानी में देखेंगे तो इस कहानी के हिसाब से इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, यानी इस कहानी में ये कहा जा रहा है, क्योंकि एक टाइम आप देखेंगे कि जंगली जो था वो खुले घर के अपना मतलब बैठा हुआ है और प्रकृति के कुछ एक्टिविटीज़ को देखता है और उन एक्टिविटीज़ को देख के उनको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। उसमें जो मतलब पक्षी वगैरह है, ये लोग कल कल करी कर रहा है, तो इन चीज़ों को देखकर उनके मन में बहुत सारा ख्याल भी आता है। देखिए इसमें ये इसका आंसर में कि आदमी के प्रकृति से कुछ सीखे पढ़े बतर मिलते रहे हैं, ठीक है। यानी क्या होता है प्रकृति से, तो सही बात है, प्रकृति से हर इंसान को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। वैसे अगर आप सोचेंगे तो प्रकृति से ही हर कोई जुड़ा हुआ है और इससे कुछ सीखने को हर किसी को मिलता है, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा आपका जो सोंध माटी कहानी संग्रह का दूसरा टॉपिक, जिंदगी डोआनी के ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न। और आगे हम लोग इसका सीरियल करेंगे, यानी जितने भी टॉपिक है सभी टॉपिक का हम लोग ऑब्जेक्टिव करेंगे। तो आप सभी से गुजारिश करूंगा दोस्तों कि आप में से जो भी नए हैं हमारे इस चैनल में, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर इस प्रकार के वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो। लाइक करिएगा और उन लोगों को शेयर करिएगा जो लोग इस टॉपिक को देखना पसंद करते हैं, ठीक है। और बाकी सभी को मैं कहूँगा कि कल नए वर्ष है और शुभ नए वर्ष के अवसर पर आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। और उम्मीद करूँगा और आशा करूँगा आप सभी के लिए कि आप सभी का नव वर्ष बहुत अच्छे से बीते और आने वाले वर्ष में आप सभी जो लोग प्रयासरत हैं नौकरी के लिए उन सभी को नौकरी मिल जाए। चलिए दोस्तों, तब तक के लिए आप सभी का एक बार फिर से धन्यवाद।